नमस्कार, आप देख रहे हैं V Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
बेरमो अनुमंडल अंतर्गत जारंगडीह में आज गुरुवार को ईद पर्व पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया गया, जिसमें जारंगडीह बाजार, बाबू क्वार्टर, माइनस क्वार्टर, बारह नंबर, सोलह नंबर, बड़वा, बेड़ा तमाम जगहों से आए और इमाम के द्वारा मस्जिदों में आज ईद की नमाज अदा की गई। नमाज के बाद एक दूसरे से गले मिले और नमाज अदा करने के बाद एक दूसरे को ईद की बधाई दी। ईद के मद्देनजर में बोकारो थर्मल थाना प्रभारी सह इंस्पेक्टर शैलेंद्र कुमार सिंह के नेतृत्व में पुलिस प्रशासन की भी व्यवस्था पूरी तरह से चौकस नजर आई। ईद को लेकर मुस्लिम समाज के लोगों में उत्साह है। एक महीने रोजा रखने के बाद आज नमाज अदा कर अमन चैन की दुआ मांगी गई। सभी लोगों ने कहा कि सभी के घरों में खुशियां भरे और अमन चैन के साथ जारंगडीह के लोग रहें और सभी लोग पर्व त्योहार को एक साथ मिलजुल कर मनाएं। और इमाम मोहम्मद जमाल ने कहा कि एक महीना रोजा रखने के बाद आज ईद मनाई जा रही है। वहीं मौलाना जैनुल आवेदीन ने कहा कि यह जो एक महीना हम लोग रोजा रखते हैं, इस्लाम के मुताबिक नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं और उसकी खुशी उसकी इमाम के हिसाब से ईद मनाई जाती है। और मोहम्मद सदर सैयद ने सभी जारंगडीह व झारखंड वासियों को ईद की शुभकामनाएं व बधाई दी। V Time News के लिए बोकारो थर्मल से अर्चना कुमारी की रिपोर्ट।